Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. So we are back and ये वीडियो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट एक मुद्दा है, CSAT का मुद्दा। कई लोगों ने पूछा, कई लोगों ने नहीं पूछा, लेकिन उनके दिमाग में आया, ठीक है ना। तो अपन CSAT की बात कर लेते हैं कि क्या इस सब्जेक्ट को लाइटली ले सकते हैं। आंसर है नहीं। ये मार्कशीट जो आप देख पा रहे हैं, this is marksheet of one of my students, बहुत ही अच्छे स्टूडेंट हैं and he belongs to OBC category. अगर आप पेपर वन के इनके मार्क्स देखें तो अकॉर्डिंग टू पेपर वन जो कट ऑफ था ओबीसी का वो 89 मार्क्स था, इनके 91.16 मार्क्स है, मतलब he has qualified for the paper one, qualified for paper one. But paper two में अगर आप मार्क्स देखें तो 49.18, यानी कि not qualified for paper two, यानी CSAT इन्होंने क्वालिफाई नहीं किया है। तो जैसा कि आप ये मार्कशीट देख पा रहे हैं, भविष्य में आपकी ऐसी कोई मार्कशीट ना हो जिसमें आपके पेपर वन का मार्क्स क्लियर हो लेकिन पेपर टू ना क्लियर हो, क्योंकि दैट हर्ट्स अ लॉट, वो बहुत ज़्यादा हर्टफुल होता है और बहुत ज़्यादा हर्ट करता है। तो ये चीज़ अगर आपके साथ आप चाहते ना हो तो आप पेपर टू को बिल्कुल लाइटली ना लें, CSAT को बिल्कुल लाइटली ना लें, चाहे आप मैथ्स स्टूडेंट हैं चाहे आप मैथ्स स्टूडेंट नहीं है। आजकल बिल्कुल बात बराबर हो चुकी, क्योंकि CSAT के कॉम्प्रिहेंशन भी इतने ही टफ आते हैं जितना कि उसका मैथमेटिक्स वाला पोर्शन है ना, बल्कि मैथ्स और एलआर में स्कोर करना ज़्यादा आसान है। तो मैं आपको कुछ tips tricks बताता हूं कि किस तरीके से आप CSAT को कवर कर सकते हैं फॉर योर UPSC examination. अब देखो, बात है कवर करने की तो दो तरीके हैं, एक है लंबा तरीका लॉन्ग टर्म, दूसरा है छोटा तरीका शॉर्ट टर्म, है ना। चूंकि हम लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं, जीएस वन में खुद इतना टाइम लग जाता है कि आप लॉन्ग टर्म सोल्यूशन बहुत ज़्यादा अपना नहीं सकते, यानी कि बहुत ज़्यादा आप तैयारी नहीं कर सकते हैं CSAT के लिए कि आप पूरी किताबें उठा करके साल भर उसको रेगुलरली लगाते रहें। तो उसका हम शॉर्ट टर्म तरीका बताते हैं। शॉर्ट टर्म तरीके में सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि पिछले चार से पाँच छः सालों के जो यूपीएससी ने पेपर लिए हैं CSAT के, याद रखिएगा जो यूपीएससी के पेपर हैं उनको चार्ट डालिए, उनको लगा डालिए, उनको रट डालिए, ठीक है ना। उन पैटर्न के क्वेश्चंस को समझ लीजिए कि क्या क्वेश्चन बेसिकली पूछ रहा है, कौन से टॉपिक से सबसे ज्यादा क्वेश्चन है, चाहे वो क्वांट की बात हो चाहे एलआर की बात हो। कॉम्प्रिहेंशन डेफिनेटली वो हर साल चेंज करेगा, आप लेकिन सॉल्व जरूर करिए ताकि आपको बिल्कुल आप यूज टू रहें। उसको रेगुलरली अपने सॉल्यूशन में जरूर रखिए ताकि आप यूज टू रहें। वहां जाकर के कई लोग पहली बार कॉम्प्रिहेंशन पढ़ना शुरू करते हैं तो आपकी रीडिंग हैबिट नहीं रहती है। तो रीडिंग हैबिट डालने के लिए एटलीस्ट आपको पचास साठ बीस तीस चालीस कॉम्प्रिहेंशन पढ़ करके आपको जाने चाहिए, एंड वो चीज आप यूपीएससी के पुराने कॉम्प्रिहेंशन से कर सकते हैं, ठीक है ना। अब दूसरा जो इंपॉर्टेंट टिप ट्रिक जो भी आप लिखना है तो उसमें क्वांट एंड रीजनिंग है। आप एक बार देख लीजिए कि सबसे अधिक कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है मैथ्स के, जो क्वांट वाला पार्ट है, और रीजनिंग के, जैसे कैलेंडर हो गया, कैलेंडर के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैंने वैसे टॉपिक्स आगे लिखा है तो पर आप जब देखेंगे पेपर में तो कैलेंडर के क्वेश्चन बहुत पूछते हैं, क्लॉक्स के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आपसे, वो परमुटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी ग्राफ टाइप के क्वेश्चन, छह लोगों का सिटिंग अरेंजमेंट बहुत पूछते हैं कि छह लोग बैठे हुए हैं, एक हस्बैंड है एक वाइफ है, इस तरीके के सिक्स पर्सन रिलेशन क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो इस तरीके के कुछ क्वेश्चन आप जरूर सॉल्व करके जाइए। और बेसिक मैथमेटिक्स तो आपको आनी चाहिए, जैसे कि एवरेज हो गया, एवरेज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एवरेज हो गया, एवरेज पे कई बार कुछ ग्राफ भी बेस्ड रहते हैं, तो एवरेज एवरेज जैसे सवाल आपको लगा के जाने चाहिए। नंबर सिस्टम आपका अच्छे से तैयार होना चाहिए। नंबर सिस्टम में जैसे आपका रेशनल नंबर है, इरेशनल नंबर है, फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन जैसे minus one by three, one by six की पावर माइनस वन बाई थ्री लिख दिया, तो इसको क्या लिखा जा सकता है, कैसे सॉल्व करते हैं, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। बेसिक है, बिल्कुल बेसिक है ये, है ना। तो ये एक दो चैप्टर में ही आपका पिछले साल की जब क्वेश्चन लगाएंगे ना तो आपको वहीं पे समझ में आ जाएगा। और जिस भी टाइप का क्वेश्चन लगाइए आप मेक श्योर करिए कि आप उन चीजों को दोबारा और उसके ऊपर बेस्ड पांच से दस क्वेश्चन और लगा रहे हैं, ठीक है ना। इसके बाद एग्जाम टाइम में क्या ध्यान देना है, एग्जाम टाइम में ध्यान देना, जो मैं अपना टाइम डिवीजन करता था वो करता था 40 मिनट्स क्वांट और रीजनिंग के लिए और 1 our 20 minutes for the comprehension है। बाकी के जो इन्फरेंस टाइप के क्वेश्चन थे, अजम्पशन बेस्ड क्वेश्चन थे, मोस्ट लॉजिकल एक्सप्लेनेशन, जो इस टाइप के क्वेश्चन थे, वो सारी चीज़ें मैं बाद में एक घंटे बीस मिनट करता था। अगर फिर बाद में समय बचता था तो पुराने कोई चीज़ देख लेता था। तो 40 मिनट मैंने मैथ्स और रीजनिंग के लिए दिया, जिसमें मैं मैथ्स को देता था हार्डली टेन टू फिफ्टीन मिनट्स, उसमें मैं पूरे सॉल्व कर लेता था क्वेश्चन। अगर कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो उसमें दो मिनट से ज्यादा आपको टाइम नहीं देना। अगर एक डेढ़ मिनट तक कोई आंसर नहीं आ रहा है तो उसको रोक के आगे बढ़ो, है ना। या उसको जिंदगी और मौत का सवाल मत बना लो कि इस सवाल में मैंने चूंकि दो मिनट दे दिए हैं तो मेरे को पूरा ही पूरा सॉल्व करना है। उसको आप एक दो एक मिनट दो मिनट देखो और नहीं समझ में आ रहा, बिल्कुल आपको ट्रिक टिप नहीं लग रहा तो उसको आगे बढ़ के छोड़ दो। चालीस मिनट आपको देना है मैथ्स प्लस रीजनिंग, उसके बाद बाकी के एक घंटे बीस मिनट आपको बाकी का पूरा पेपर सॉल्व करना है, ठीक है ना। जिसमें दस से पंद्रह आपको मैथ्स के दिए मैंने, पच्चीस मिनट का टाइम आपको रीजनिंग का दिया और एक घंटे बीस मिनट आपको कॉम्प्रिहेंशन का टाइम दिया। इस तरीके के अगर आप डिवीजन रखते हैं तो आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे। कुछ टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे नंबर सिस्टम हो गया, कैलेंडर हो गया, एवरेज हो गया, ग्राफ हो गया, सिक्स परसेंट अरेंजमेंट हो गया, एचसीएफ हो गया, एलसीएम हो गया, डिविजिबिलिटी हो गई, है ना, पीएनसी हो गया एंड प्रोबेबिलिटी हो गया। तो इसके थोड़ा बेसिक क्वेश्चन तो आप लगा के जाइए, जैसे कि अगर, अ, टू, अ, थ्री सी टू लिखा है या थ्री पी टू लिखा हुआ है तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए, ठीक है ना। या दो कॉइन्स को एक साथ उछालने पे हेड्स की प्रोबेबिलिटी कितनी है, टेल की प्रोबेबिलिटी कितनी है, या तीन, अ, डाइस एक साथ फेंकने में चार आने की प्रोबेबिलिटी, चार एक एक आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, ये सारे आपको निकालने आने चाहिए केसेस, ठीक है ना। These are very easy questions और एक बार आप जब ये सब सॉल्व कर लोगे तो आप इजीली बहुत अच्छा वहां पे कर पाओगे। तो कुछ मैंने आपको टॉपिक्स बता दिए। अब नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स, आपको number of attempts fifty to fifty five minimum रखना ही रखना है। देखो क्या होता है, कई बार लोग तीस क्वेश्चन पैंतीस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेते हैं, छोड़ देते हैं, लेकिन कॉम्प्रिहेंशन में आप नहीं जानते कि कौन सा आंसर आपका सही है और कौन सा आंसर आपने थोड़े से एक वर्ड के चक्कर में मिस कर दिया। Comprehension are most likely to get wrong, therefore ज्यादातर आपको मेक श्योर करना है कि आप क्वांट और रीजनिंग के क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, जिसमें डायरेक्ट आंसर आता है, प्लस क्वांट और सबके आंसर क्वेश्चन मिला करके आपको कम से कम 50-55 अटेम्प्ट रखना है, ताकि अगर 10 क्वेश्चन भी गलत हो जाए तो भी आप सेलेक्ट हो जाएं। एफिशिएंसी यानी कि जो एफिशिएंसी होनी चाहिए वो भी अच्छी रखनी है, प्लस आपको 50-55 अटेम्प्ट भी रखने हैं। तो these are some of the things which are very important to keep in mind during the CSAT examination. ये अगर चीज़ें आप करते हो तो CSAT का examination डेफिनेटली आप qualify कर लेंगे, अदरवाइज इस तरीके की कुछ मार्कशीट आपकी देखने को नजर आएगी, जो कि हम भी नहीं चाहते और आप भी नहीं चाहते। Please make sure you people do good in this year's examination. All the best to you people, keep working hard. That is it for the day. Thank you and keep share. अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप शेयर जरूर करिएगा video and do like it. Thank you and have a nice day.